Hello dear students, welcome back to my channel physics SPC. Moving charges and magnetism का एक question. A straight conductor carrying a current I split into two parts as shown the figure. The radius of circular loop is R. The total magnetic field at the center P of the loop. देखो इसमें इस वाले वायर के कारण इस पॉइंट पर जो magnetic field है वो जीरो, क्योंकि अगर कोई भी वायर है, स्ट्रेट वायर है, तो उसके around the wire magnetic field develop होता है, along the wire magnetic field zero रहता है, along the wire magnetic field zero रहता है। तो इस वायर की वजह से तो magnetic field जीरो और इस वाले वायर की वजह से भी magnetic field जीरो, क्योंकि ये भी अलोंग दी वायर हो गया और ये भी अलोंग दी वायर हो गया। अब बच गया एक circular loop बच गया, जैसे नाम डाल दूं यहाँ पे ए सी बी और ये डी। तो एक करंट कैरिंग सर्कुलर आर्क हो गया आपका ये वाला ए, और एक ये हो गया। इसे कंप्लीट circular loop मत मानना क्योंकि करंट की डायरेक्शन पूरे में क्लॉक नहीं है। देखो यहाँ से A D wire B B wire में करंट की डायरेक्शन क्लॉकवाइज है और ए डी बी वाले में, ए सी बी वाले में एंटी क्लॉकवाइज है, तो अलग अलग सॉल्व करना पड़ेगा। तो अच्छा, इसमें जो फॉर्मूला यूज हो रहा है, अगर कोई आर्क है, ये इसमें करंट फ्लो कर रही है आई, और ये सेंटर पर आर्क एंगल बना रहा है आपका थीटा, और इसकी radius है आर, तो सेंटर पर due to this current carrying arc की वजह से सेंटर पर जो magnetic field होता है हम जानते हैं mu naught upon four pi current over R और ये एंगल। लेकिन ये एंगल हमेशा रेडियन में लिखते हैं, थीटा हम किसमें पुट करने चाहिए, रेडियन में, ठीक है। अब इस आर्क की अगर लेंथ एल हो, इस आर्क की लेंथ अगर एल हो, तो देखो प्लेन एंगल क्या होता है, प्लेन एंगल या एंगल ही लिख देता हूं, angle theta is equal to होता है आर्क लेंथ अपॉन radius, और इस एंगल में ये थीटा रेडियन में ही तो यूज करते हैं हम इस फॉर्मूले में, तो थीटा आर्क लेंथ एल मानिए और radius स्मॉल आर, तो थीटा की वैल्यू आप यहाँ पे एल अपॉन आर भी लिख सकते हो इस जगह पे, तो फॉर्मूला बन जाएगा B equal to mu naught upon four pi I, अगर थीटा की जगह पे एल अपॉन आर लिख दें तो I L over R square. तो मैं ये वाला फॉर्मूला यूज करूंगा इसमें, ठीक है। तो चले, तो इसमें कितने आर्क हैं बेटा, एक तो आर्क ले लेता हूं मैं ए सी बी, इस ए सी बी आर्क की लंबाई लेट कर लेता हूं एल टू, क्योंकि current I two length L two, तो सेंटर पे magnetic field निकाल लेता हूं due to this arc length, ठीक है। तो ये वाला फॉर्मूला लगा रहा हूं, बी टू के लेता हूं mu naught upon four pi, current है इसमें आई टू, आर्क लेंथ है एल टू और radius है इसकी कैपिटल आर, कैपिटल आर यहाँ पर radius रखिए तो कैपिटल आर का स्क्वायर।
ठीक है, ये radius का स्क्वायर, ध्यान रखना R radius है बेटा यहाँ पे, है ना। और डायरेक्शन निकाल लो इसकी, तो current की डायरेक्शन ऐसे है, तो राइट हैंड लीजिए और अपनी फिंगर को कर्ल करिए in the direction of current. Thumb आ रहा है ऊपर की तरफ, thumb represent the direction of magnetic field, ठीक है। तो magnetic field की डायरेक्शन ऊपर की तरफ आ रही है, तो यहाँ पे magnetic field ऊपर की तरफ है। अब निकालो एडीबी वायर की वजह से magnetic field, ADB wire की वजह से magnetic field बी वन, इसकी आर्क लेंथ एल वन मान लो, तो कितना लिखो B is equal to mu naught upon four pi, current है I one, length है एल वन और radius है R का स्क्वायर। इसकी वजह से डायरेक्शन निकालो, अपनी curl current finger right hand की फिंगर को कर्ल करो in the direction of current, ऐसे कर लो रहा है, थंब नीचे की तरफ आ रहा है बेटा, तो magnetic field downward direction में है, ठीक है। अब देखो चार magnetic field होगा, ये तो जीरो है, ये भी जीरो है। अब इस वाले वायर की से magnetic field निकाल लिया बी टू, इसके से बी वन, डायरेक्शन अपोजिट, तो नेट magnetic field लिख लो सेंटर पर, ये सेंटर ऊपर magnetic field निकाल रहे हैं, ठीक है, सेंटर ऊपर। तो B net is equal to, देखो इसमें से किसी में से एक को घटा लो, बी वन माइनस के B two, B two minus B one भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये घटा लिया, तो mu naught upon four pi over R I one L one R square minus mu naught upon four pi I two L two over R square. अब ऐसा लग रहा है कि पता नहीं आंसर तो मैच ही नहीं कर रहा, तो जरा समझते हैं इसमें क्या कहानी है, वो समझते हैं। देखो ये वाला यहां से current आया तो ये current यहां डिवाइड हुआ और ये वाला current यहां से डिवाइड हुआ, तो ये दोनों सेगमेंट जो हैं ए सी बी और A D B, A C B segment and segment A C B and segment A D B are connected in parallel, are connected in parallel combination. Current electricity आ गई बेटा इसमें, कनेक्टेड इन पैरेलल कॉम्बिनेशन। मान लो इसका रेजिस्टेंस, अब रेजिस्टेंस सिंबल बदल देता हूं, are to मान लेता हूं छोटा, और इसका रेजिस्टेंस आर वन ओम और ये are to ohm, ठीक है। तो पैरेलल कॉम्बिनेशन में तो इनके पोटेंशियल डिफरेंस सेम होंगे, तो V1 बराबर V2, this is a potential difference, और V बराबर होता है current into resistance. तो current कितना है बेटा इसमें, इस वाले में V1 current है I1 और रेजिस्टेंस है R1 equal to, इसमें current है I2 resistance है R2। अब रेजिस्टेंस का फॉर्मूला पड़ा है rho length upon area cross section, ऐसे। अब देखो ये क्वेश्चन में बोला है कि एक straight conductor था स्प्लिट इनटू टू पार्ट्स, तो एक straight conductor था उसी को दो पार्ट में डिवाइड किया है, तो resistivity the property of material और area of cross section, resistivity and area of cross section both part का, एसीबी सेगमेंट का और एडीबी सेगमेंट का, resistivity and area of cross section दोनों कांस्टेंट होंगे। तो लिख दो ये वाला formula, I one resistivity rho length L one और एरिया क्रॉस सेक्शन ए। ये वायर का एरिया क्रॉस सेक्शन होता है ऐसे, ये वाला वायर का एरिया क्रॉस सेक्शन होता है रेजिस्टेंस वाले फॉर्मूले में। और I two resistivity rho length L two area cross section A, ये कैंसिल हो गया। तो I one L one बराबर आई टू एल टू, ये देखो, ये अगर I one L one और आई टू एल टू बराबर हैं तो देखो अगर ये दोनों बराबर हो जाएं तो कट जाएंगे, देखो पूरा ऐसे सेंटर पर कितना आ जाएगा magnetic field जीरो। तो एक बात समझ लो कि अगर कभी भी आपको कोई भी क्लोज लूप दिखे, कोई भी किसी भी शेप का क्लोज लूप दिखे और उसमें करंट डिवाइड हो रही हो दो पार्ट में, करंट की डायरेक्शन आपकी अपोजिट हो और करंट अनइक्वल पार्ट में डिवाइड हो रही हो, कैसे भी डिवाइड हो रही हो किसी भी सेगमेंट में, जैसे ये गया तो ये सेंटर पे मान लो इसने थीटा बनाया इस जगह पे, है ना, नब्बे डिग्री बनाए, थर्टी डिग्री बनाए, सिक्सटी डिग्री बनाए, बस करंट दो पार्ट में डिवाइड हो रही हो, तो करंट में एक करंट की डायरेक्शन क्लॉक हो और एक एंटी क्लॉक हो। पर इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि दोनों वायर जो होने चाहिए, ये वाला वायर और ये वाला वायर है, area of cross section same होना चाहिए, रेजिस्टिविटी भी सेम होनी चाहिए। अगर area of cross section same, resistivity same, current भले इक्वल या अनइक्वल हो, कैसी भी हो, सेंटर पे magnetic field पूछे तो सेंटर पे magnetic field हमेशा जीरो आता है। सेंटर पे magnetic field अब हमेशा जीरो आता है, डायरेक्शन अगर अपोजिट है तो डिवाइड हो रहा है करंट दो पार्ट में, है ना, चाहे इक्वल करंट में डिवाइड हो चाहे अनइक्वल करंट में डिवाइड हो, कितना भी एंगल बनाइए सेंटर पर, है ना, लेकिन करंट की दो डायरेक्शन होनी चाहिए, एक क्लॉक और एक एंटी क्लॉक। और इंपॉर्टेंट ये भी है कि दोनों वायर का एरिया क्रॉस सेक्शन और रेजिस्टिविटी कांस्टेंट होना चाहिए, इस वाले वायर का और इस वाले वायर का मटेरियल और resistive area cross section same होना चाहिए। तो सेंटर पे magnetic field जीरो आएगा हमेशा। आप ऐसे ना लो, एक स्क्वायर ना लो ऐसे, और यहां से करंट डिवाइड कर लो ऐसे ऐसे, तो यहां से करंट आई आ रही है, ये दो पार्ट में डिवाइड हो गई, इसमें मान लो I one, इसमें आई टू, सेंटर पे magnetic field पूछ रहा है तो इसमें भी जीरो आएगा, क्योंकि इसमें करंट हो गई आपकी, देखो कैसी, ये करंट ऐसी आ रही है ऐसे, तो ये करंट ऐसे आ रही है, तो ये करंट हो गई क्लॉकवाइज और ये करंट हो गई एंटी क्लॉकवाइज। सेंटर पर magnetic field जीरो आएगा, लेकिन इस वायर का मटेरियल, इस वायर का material area of cross section same होना चाहिए, तो सेंटर पर magnetic field जीरो आ जाएगा। तो कोई भी क्लोज लूप हो उसमें ऐसा होता है, तो जीरो बी चॉइस। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि आपको ये जरूर समझ में आया होगा। पढ़ते रहिए और खुश रहिए।